हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से, और जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा, जो नए नए जुड़े होंगे, vocab पढ़ना शुरू किया होगा, उन्हें भी चीज़ें बड़ी आसानी से समझ आएगी। क्यों आएगी समझ? क्योंकि इसमें हम नया टेक्निक यूज करते हैं। तो कौन सी टेक्निक यूज करते हैं? तो हम इसमें यूज करते हैं Mnemonics टेक्निक्स। और कौन सी टेक्निक यूज करते हैं? तो पिक्चर टेक्निक, ताकि आपको चीज़ें आसानी से समझ आए। ठीक है, बहुत सारे एंटोसिनोनिम्स के वर्ड होते हैं जो कि बहुत लंबे होते हैं, बहुत उसके प्रोनाउंसिएशन हार्ड होते हैं, उनके वर्ड मीनिंग्स हार्ड होती हैं, तो उनको क्या करते हैं, एक Mnemonics बना के उनको तोड़ तोड़ के चीज़ें आपको मैं लर्न करवाता हूँ, ताकि आप बड़ी ही आसानी से चीज़ों को गेन कर लो। ठीक है, इसका हेल्प आपको exam में मिलता है। ठीक है, जब मैं आपको किसी भी इडियम फ्रेज या वन वर्ड को स्टोरी या इंसिडेंट से रिलेट करके बताता हूँ, या बताता हूँ कि कैसे इसके सिनोनिम्स क्या हो सकते हैं, इसके Antonyms क्या हो सकते हैं, तो जब आप exam देने जाते हो, जब आपको वो वर्ड दिखता है, ठीक है, अगर आपको सेम ऑप्शंस नहीं भी मिलते हैं, फिर भी आप उसको बड़ी ही आसानी से एलिमिनेट करके, या फिर आप उसके पॉसिबल क्या सिनोनिम्स हो सकते हैं उनको जान के, ठीक है, जैसे मैं आपको बताता हूँ, तो आप उसके पॉसिबल सिनोनिम्स आसानी से पता कर लेते हो और आंसर कर रहे हो। ठीक है, तो आपके क्वेश्चन क्या हो जाते हैं, सही हो जाते हैं। ठीक है, तो जो हम vocab पढ़ते हैं उसकी प्रैक्टिस भी जरूरी है, तभी तो हम उसको गेन कर पाएंगे। तो सबसे अच्छा तरीका है प्रैक्टिस करने का प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। ठीक है, तो मैं वही कराता हूँ अपने क्लास में, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवाता हूँ। ठीक है, कौन से प्रीवियस ईयर के? तो जो रिसेंट exam होते हैं मैं उनके क्वेश्चन आपको करवाता हूँ। ठीक है, तो अभी तक हमारी 42 क्लासेज हो चुकी है। ठीक है, और जैसा कि आपने सारी क्लासेज अटेंड की होगी तो आपको पता होगा कि मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवाया था। तो अभी जो मैं हाल के जो ssc cgl के क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, जो exam हुए थे उनको जब करवा रहा था, तो आपने देखा हो कि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि मैंने क्लास में करवा रखी है, बहुत सारे vocab मैंने क्लास में बता रखी है, प्रीवियस ईयर से ही पूछे जाते हैं। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर पे मेन फोकस करने का यही मकसद है। ठीक है, और अभी तक हमारी सक्सेसफुली 42 क्लास हो चुकी है। आज हमारा एपिसोड 43 है। अगर आपने नहीं देखा तो प्रीवियस क्लास जरूर से जरूर देखें प्लेलिस्ट से। अगर आप नए हैं तो आज की क्लास भी देखेंगे तो आपको चीजें आसानी से समझ में आएगी। ठीक है, तो आपको पता होगा कि english grammar भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी exam में। ठीक है, तो इसको मद्देनजर रखते हुए हम क्या करते हैं कि अपने क्लास के बीच में एक सेक्शन रखते हैं जहाँ पे english grammar के वो इंपॉर्टेंट रूल रिसर्च करता हूँ जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन आपको exam में देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो आप हमारे क्लास के साथ शुरू से लास्ट तक बने रहे, आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेगी और बहुत सारी चीजें नहीं मिलेगी, जो आपको कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा चीजें देने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि आज क्या है नया क्लास में। ठीक है, तो अगर आप हमारे क्लास के साथ अगर आप हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि मैं क्या करता हूँ, हर क्लास के लास्ट में एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूँ जिसको आपको आंसर करने होते हैं वीडियो एंड होने के बाद। ठीक है, तो लास्ट क्लास का होमवर्क का आंसर दिया मधुलिका पाटिल ने, कोमल यादव ने और स्वाति ने, ठीक है। मैं इन लोगों के कमेंट इसलिए लिया हूँ कि इन्होंने लिमिटेड टाइम फ्रेम में आंसर किया। जो मैं आपको देता हूँ लिमिटेड टाइम फ्रेम, आप उसके बीच आंसर करते हो तो मैं आपके कमेंट इंक्लूड करता हूँ, अन्यथा मैं नहीं कर पाता हूँ, लेकिन मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर से जरूर देता हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि आज का पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है कंटामिनेट। कंटामिनेट मतलब क्या होता है? दूषित करना, ठीक है। इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो क्या क्या हो जाएगा? पॉल्यूट, एडल्ट्रेट, डेफाइल, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। कंटामिनेट मतलब क्या है? दूषित करना, ठीक है। जैसे देख पा रहे हो कि ये नदी क्या हो रखा है, कंटामिनेट हो रखा है, इसमें हमने प्लास्टिक्स, जितने भी कचरे का सामान है, सारे टॉक्सिक मटेरियल्स में डाल रखे हैं, तो ये क्या हो गया? कंटामिनेट हो चुका है, ठीक है, पॉल्यूट हो चुका है, ये वाटर पीने योग्य नहीं है, ठीक है। तो इसके Antonyms क्या हो जाएंगे? तो रिफाइंड, जिसको बार बार रिफाइन कर दिया जाए तो वो चीज क्या हो जाएगी? ये पोर नहीं होगी, प्योर हो जाएगी। वो चीज क्या हो जाएगी? प्योर हो जाएगी, शुद्ध हो जाएगी, ठीक है। जिसमें थोड़ा भी प्रदूषित ना हो पानी तो वो क्या होगा? प्योर होगा, ठीक है। तो इसके Antonyms क्या हो जाएंगे? कंटामिनेट के प्योर, रिफाइंड, ठीक है, याद रखेंगे आप। चलिए आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंटेम्पलेशन। कंटेम्पलेशन मतलब क्या है? चिंतन करना, ठीक है। जब आप चिंता करते हो तो क्या होता है? मेडिटेट करते हो, फिर भी चिंता करते हो, या किसी थॉट के एकदम गहरे में चले जाते हो, डीप में चले जाते हो, तो उसमें भी क्या करते हो? चिंतन करते हो, ठीक है। तो इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? मेडिटेशन, डीप थॉट, ठीक है। देख पा रहे होंगे कैसे बंदा क्या कर रहा है, चिंतन कर रहा है, ठीक है, डीप थॉट में चला गया है। तो इसके Antonyms की बात कर ले तो क्या हो जाएगा? इग्नोर, ठीक है। जब कोई भी चीज को इग्नोर करते हो, उसके बारे में डीप थॉट ही नहीं करते हो, उसके बारे में सोचते ही नहीं हो, तो क्या हो जाएगा? इग्नोर हो जाएगा। तो कंटेम्पलेशन का जो Antonyms हो जाएगा वो क्या होगा? इग्नोर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंटेम्प्ट। कंटेम्प्ट मतलब क्या होता है? घृणा करना, ठीक है। आप किसी से घृणा करोगे तो क्या करोगे? आप उसकी रिस्पेक्ट नहीं करोगे, ठीक है। आप उससे क्या करोगे? नफरत करोगे, तो क्या हो जाएगा इसके सिनोनिम? हेट्रेड, डिसरिस्पेक्ट, डिसडेन, ठीक है। आप किसी की रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हो तो इसके Antonyms क्या हो जाएंगे? रिस्पेक्ट, ठीक है, किसी की आदर कर रहे हो आप, ठीक है। तो इसका Antonyms क्या हो जाएगा? कंटेम्प्ट का रिस्पेक्ट, ठीक है। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं, जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो नेक्स्ट है कंटिंजेंट। कंटिंजेंट मतलब क्या होता है? आकस्मिक, ठीक है। कोई भी चीज अगर आकस्मिक होगा तो आप उसको क्या कर सकते हो? प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हो, वो चीज क्या होगा? एक्सीडेंटल होगा, बाई चांस हो जाएगा, ठीक है। उसके बारे में आपको पहले से पता नहीं होगा, ठीक है। तो कंटिंजेंट का सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? एक्सीडेंटल, चांस, अनफोर्सिन, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे।
ठीक है, अगर आपके पेमेंट फेल हो जाते हैं, आप कहीं पे पेमेंट कर रहे हो अगर फेल हो जाए तो वो क्या होगा, आकस्मिक होगा, ठीक है, एक्सीडेंटल होगा, बाई चांस वो चीज फेल हो जाए या किसी और के खाते में चला जाए, तो ये सब आप पहले से फोरसीन नहीं कर सकते हो, ठीक है, इसको प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हो पहले से, ठीक है, अनप्रेडिक्टेबल है। तो इसके एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे, जो चीज प्रेडिक्टेबल हो, ठीक है, जिसको आप पहले से जान सकते हो कि मैं ऐसा करूंगा तो ये चीज ऐसी हो जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कॉन्ट्राबैंड। कॉन्ट्राबैंड मतलब क्या होता है, वर्जित। और कोई भी चीज वर्जित है तो क्या इलिसिट है। अगर आप स्मगल करते हो तो वो चीज क्या होती है, वर्जित होती है। या फिर आप कोई भी चीज ब्लैक मार्केट में बेचते हो तो वो क्या होता है, वर्जित होती है। क्या होता है, इलीगल होता है, इलिसिट होता है। तो कॉन्ट्राबैंड का जो सही सिनोनिम्स होगा वो क्या होगा, स्मगल, ब्लैक मार्केट, इलिसिट, ठीक है। देख पा रहे होंगे जैसे कि गन, ड्रग्स, ये सब क्या है, कॉन्ट्राबैंड है, वर्जित है, स्मगल करना, ठीक है। ये स्मगलर लोग क्या करते हैं, इसको स्मगल करते हैं, तो ये चीज क्या है, इलीगल है, ठीक है। तो इसका जो सही एंटोनिम्स हो जाएगा क्या हो जाएगा, लिसिट, ठीक है। लीगल, लीगल मतलब क्या होता है, वैध, जो चीज क्या हो, कानूनी रूप से वैध हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं लीगल। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट जैसा कि आपको पता है कि वन वर्ड का सेशन होता है और लास्ट क्लास में मैंने आपको यही होमवर्क दिया था, यही पूछा था कि a person who is hundred years old और मोर उसको क्या कहते हैं। तो आप सभी लोगों ने सही से आंसर दिया था। तो उसको क्या बोलते हैं, सेनेटेरियन। क्या बोलते हैं, सेंटेनरियन, ठीक है। सेंटेनरियन कौन होते हैं, जिसका सौ वर्ष हो गया होगा, ठीक है। A person who is hundred years old और मोर उसको क्या बोलते हैं, सेंटेनेरियन, ठीक है। चलिए देख पा रहे होंगे इस इस ओल्ड लेडी को कि इसके सौ साल पूरे गए हैं तो ये कितनी खुश है, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे, सेंटेनेरियन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट होता है सेंटेनियल। सेंटेनियल मतलब क्या होता है, सौ साल का। कोई भी अगर हंड्रेड एनिवर्सरी मनाए किसी भी इवेंट का तो क्या होगा, उसको क्या बोलेंगे, सेंटेनियल, मतलब सौ साल, ठीक है। ये अपना सौवां बर्थडे मना रही है तो ये भी एक एनिवर्सरी है, ठीक है, बर्थ एनिवर्सरी मना रही है तो क्या बोल सकते हैं आप इसको, सेंटेनियल। सेंटेनियल मतलब क्या होता है, सौ साल का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है सेंट्रीफ्यूगल। सेंट्रीफ्यूगल मतलब क्या होता है, उपकेंद्री, ठीक है। आ, आपको प, आपने पढ़ा होगा फिजिक्स में सेंट्रीफ्यूगल होता है और एक होता है सेंट्रीपीटल, ठीक है। तो आप इसमें कंफ्यूज होते होंगे कि सेंट्रीफ्यूगल मतलब क्या होता है और सेंट्रीपीटल मतलब क्या होता है। तो आप याद रखना सेंट्रीफ्यूगल है, अगर आप किसी भी चीज को फुलाते हो, ठीक है, बैलून में हवा भरते हो तो क्या होता है, वो बाहर की तरफ जाता है, ठीक है। जब बैलून हो उसमें हवा डालते हो तो वो फूलता है, जब फूलेगा तो एक्सपेंड होगा तो कहाँ जाएगा, बाहर की तरफ जाएगा। तो anything tending to move away from centre, कोई भी चीज जो सेंटर से दूर भागने की कोशिश करे उसको क्या बोलते हैं, सेंट्रीफ्यूगल, ठीक है। और एक होता है सेंट्रीपीटल, ठीक है, पीटल होता है। तो पीटल से आप याद रखो पिटाई। अगर आप बाहर हो, घर के बाहर हो, अगर आपकी पिटाई होने लगे, लाठी चार्ज होने लगे तो आप क्या करोगे, घर की तरफ भागोगे, मतलब क्या है, सेंटर की तरफ भागोगे। तो ठीक है, तो सेंट्रीपीटल मतलब होता है anything tending towards the centre, ठीक है। अगर अवे फ्रॉम द सेंटर होगा तो क्या होगा, सेंट्रीफ्यूगल, ठीक है। आप किसी भी चीज को फुला रहे हो, एक्सपेंड कर रहे हो, तो क्या होगा, सेंटर से दूर भागेगा, फैलता चला जाएगा, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, फिजिक्स का भी क्लियर होगा यहाँ पे भी कि सेंट्रीपीटल मतलब क्या होता है और सेंट्रीफ्यूगल मतलब क्या होता है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है सेरोग्राफी। सेरोग्राफी मतलब क्या होता है, मोम पर नक्काशी, ठीक है। आर्ट ऑफ डिजाइनिंग और राइटिंग ऑन वैक्स, ठीक है। ऐसी कला जिससे हम डिजाइन कर दे वैक्स पे, ठीक है, मोमबत्ती पे कुछ लिख दें या मोमबत्ती का कुछ बना दे, उस पर आर्ट कर दे, उसी को बोलते हैं सेरोग्राफी, ठीक है, मोम पर नक्काशी, ठीक है। जैसे देख पा रहे होंगे ये मोम की लेडी बनी हुई है, बहुत ही सुंदर है और प्यारी है, तो इसको क्या बोलते हैं, सेरोग्राफी। इस कला को क्या बोलते हैं, सेरोग्राफी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है सेफ। सेफ मतलब क्या होता है, रगड़ कर गरमाना, ठीक है। सेफ मतलब रगड़ कर गरमाना। Rub a part of body to restore warmth और सेंसेशन, ठीक है। जब आपको ठंडी में सर्दी लगती है तो आप क्या करते हो, आपके हाथ ठंडे पड़ जाते हैं तो क्या करते हो, दोनों हाथ को रगड़ते हो। क्यों रगड़ते हो, क्योंकि उसको आप गर्म करना चाहते हो, तो उसी को बोलते हैं सेफ। सेफ मतलब क्या होता है, रगड़ कर गर्म करना, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं। और ज्यादा आप मत रगड़ना, अगर ज्यादा रगड़ोगे तो आपको ऐसे स्क्रैचेज भी हो जाएंगे, ठीक है, बर्न हो जाएगा, ऐसे रेडिश रेडिश बर्न हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है ईडियम एंड फ्रेजेस के सेशन होते हैं, तो आज का जो पहला ईडियम है वो है बी आउट ऑफ ऑर्डर। मतलब क्या है, उपकरण का काम नहीं करना। अगर कोई भी चीज आउट ऑफ ऑर्डर हो जाता है मतलब क्या होता है, खराब हो जाता है, ठीक है, प्रॉपरली वर्क नहीं करता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, a device not working properly at all, ठीक है, उसी को बोलते हैं बी आउट ऑर्डर, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि वेंडिंग मशीन प्रॉपरली काम नहीं कर रहा तो ये कैसे परेशान हो गया है, ठीक है, ये बंदा बहुत ही परेशान हो गया कि वेंडिंग मशीन काम क्यों नहीं कर रहा है, ठीक है। तो वेंडिंग मशीन क्या है, आउट ऑफ ऑर्डर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बी ओवर द मून, ठीक है, मतलब क्या है, अति प्रसन्न होना, ठीक है। अगर आप चांद के ऊपर चले गए, ठीक है, चांद के पार चले गए, मतलब क्या आप बहुत खुश हो गए, ठीक है, वेरी प्लीज्ड अबाउट समथिंग, ठीक है। आप किसी भी चीज के प्रति बहुत ही ज्यादा उत्सुक हो गए, बहुत ज्यादा खुश हो गए, या एक्सट्रीमली हैप्पी, ठीक है, आप बहुत ज्यादा खुश हो जाते हो, अति प्रसन्न हो जाते हो, उसी को बोलते हैं बी ओवर द मून, ठीक है। देख पा रहे होंगे इस बंदे को कैसे मून के पार चला गया तो कितना खुश हो रहा है कि चलो चलो मैं तो मून के पार चला गया हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है बी अंडर नो इल्यूजन, ठीक है। इल्यूजन मतलब क्या होता है? भ्रम। अगर आप किसी भी भ्रम में नहीं है तो इसका मतलब ही क्या होता है? किसी भ्रम में ना रहना, मामलों से पूरी तरह अवगत होना। आप किसी भी चीज के भ्रम में नहीं होगे तो आपको उसकी रियलिटी पता होगी, ठीक है, आप उस सिचुएशन के बारे में अच्छे से जान पाओगे, ठीक है। Be fully aware of true state of affairs, ठीक है, किसी भी अफेयर का, किसी भी मामले के बारे में आपको क्या होगा, पूरी जानकारी होगी, आप अवेयर होंगे, किसी भी भ्रम में नहीं होंगे। तो, तो यही होता है बी अंडर नो इल्यूजन, किसी भ्रम में ना रहना, ठीक है। अब भ्रम में नहीं रहोगे तो क्या होगा, मामलों से पूरी तरह अवगत रहोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। बी अंडर समबडीज थंब, अब क्या है, किसी के मुट्ठी में होना, ठीक है। अगर आप किसी के मुट्ठी में हो तो क्या हो, उसके कंट्रोल में हो, ठीक है। तो be control by someone completely या अंडर कंट्रोल ऑफ, ठीक है, आप किसी के कंट्रोल में हो, ठीक है, किसी के मुट्ठी में हो मतलब क्या हो, किसी के कंट्रोल में हो। तो हस्बैंड क्या होते हैं, अपने वाइफ के मुट्ठी में होते हैं, be under the somebody's thumb. तो समबडीज यहाँ पे कौन होती है, वाइफ ही होती है, ठीक है। तो देख पा रहे हो कैसे बेचारा पति अपने बीबी के इशारों पे काम कर रहा है, तो उसके पूरे कंट्रोल में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है be wet behind the ears, मतलब क्या, अनुभवहीन, ठीक है। अगर आपके कान के पीछे गीला गीला हो तो मतलब क्या, आप न्यू बॉर्न हो, यंग हो, इनएक्सपीरियंस्ड हो, आप अनुभवहीन हो, आपको अनुभव नहीं है, ठीक है। तो यही होता है यंग एंड इनएक्सपीरियंस। देख पा रहे होंगे जो बेबी होती है तो उसके कान के पीछे देखना तो हमेशा गीला रहता है, उसका कान, कान के पीछे हमेशा गीला गीला रहता है, तो इसी से बोलते हैं be wet behind the ears. अगर आपके कान के पीछे कुछ गीला है तो आप क्या हो, यंग हो और इनएक्सपीरियंस हो, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम भानुमति का पिटारा कहते हैं, जिसको हम की लेके जाते हैं और ओपन करते हैं, ठीक है। तो ऐसे ओपन होता है तो उसमें से क्या निकलता है, अगर आप हमारे क्लास के साथ रेगुलर होंगे तो आपको पता होगा कि इसमें से क्या निकलता है। अगर आप न्यू है तो मैं आपको बता दूं कि इसमें से क्या निकलता है। तो इसमें से निकलता है हंड्रेड गोल्डन रूल, किस चीज के, तो english grammar के। इसका यूज कहाँ आता है, तो इसका यूज आता है एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। तो एक साथ हम सौ रूल तो डिस्कस नहीं कर सकते, बहुत ही हेक्टिक हो जाएगा, ठीक है, क्लास भी लंबी हो जाएगी और आप सारे रूल्स को एक साथ प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, उन पर बेस्ट क्वेश्चन नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, अपने क्लास के साथ साथ एक एक रूल डेली के डेली डिस्कस कर देता हूँ, ताकि आपके लिए भी आसान हो जाए प्रैक्टिस करना, ठीक है। बात कर ले आज के रूल की, तो आज का रूल क्या कह रहा है, आज का रूल कह रहा है टू एक्सप्रेस क्वांटिटी और degree, some is use in affirmative sentence and any in negative और इंट्रोगेटिव सेंटेंस, ठीक है। और कहीं पे भी आपको किसी भी चीज की क्वांटिटी बताना हो या डिग्री बताना हो किसी भी चीज की, तो वहां पे क्या यूज करते हैं, सम। सम का यूज कहाँ करते हैं, अफर्मेटिव, ठीक है।
सकारात्मक जहाँ पे होगा, ठीक है, अफर्मेटिव सेंटेंसेस जो होंगे वहां पे हम यूज करते हैं क्वांटिटी और डिग्री के लिए क्या, सम का, ठीक है। लेकिन हम एनी का यूज कहाँ करते हैं, जहाँ पे अगर निगेटिव या इंट्रोगेटिव सेंटेंस होगा तो वहां पे हम सम के जगह यूज करते हैं एनी, ठीक है। और आपको एक्सप्रेस करना होगा कि क्वांटिटी कितना है या उसकी डिग्री क्या है, तो हम सम का यूज करेंगे अफर्मेटिव के लिए। अगर वहां पे इंट्रोगेटिव या निगेटिव हो तो वहां पे हम क्या यूज करेंगे, एनी, ठीक है, याद रखना एनी होगा निगेटिव और इंट्रोगेटिव के लिए और सम होगा अफर्मेटिव के लिए, ठीक है। एग्जाम्पल से समझते हैं। Have you bought some mangoes, ठीक है, तो ये कौन सा सेंटेंस है, ये है इंट्रोगेटिव। और अभी पता कि इंट्रोगेटिव और निगेटिव के लिए क्या यूज होगा, एनी, तो सम यहाँ पे क्या है, गलत है, ठीक है। तो राइट सेंटेंस क्या हो जाएगा, have you bought any mangoes, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो इस पे बेस्ड क्वेश्चन आपको exam में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप इस पे बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना घर पे, ठीक है। और इस रूल को याद रखना कि क्वांटिटी डिग्री के लिए अगर कब सम लगाते हो तो अफर्मेटिव केस में, और कब एनी लगाते हैं तो इंट्रोगेटिव और निगेटिव सेंटेंस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, तो 14 जुलाई के हमने शिफ्ट 1 और शिफ्ट 2 की बात कर ली थी। आज हम डिस्कस करेंगे शिफ्ट 3 के क्वेश्चन vocab के, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन क्या है, आपको एंटोनिम्स बताना है किसका, स्पूरियस का, ठीक है। 10 सेकंड मिलेंगे। फेक, स्टोलन, स्प्लेंडिड, ऑथेंटिक, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे। इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो स्पूरियस मतलब क्या होता है, कोई भी चीज जाली हो, ठीक है। तो इसी का ही सिनोनिम्स है क्या, फेक, ठीक है, फेक इसी का सिनोनिम्स है। तो क्या हो जाएंगे इसके एंटोनिम्स, ऑथेंटिक। ऑथेंटिक मतलब क्या होता है, कोई भी चीज क्या हो, सच्चा हो, ठीक है, जो जाली ना हो, ठीक है। जाली है तो आप इसको क्या बोल सकते हो, फेक बोल सकते हो, और क्या बोल सकते हो, बोगस, ठीक है। मैं आपको करवा रखा हूं ये सब चीज, फेक, बोगस, काउंटरफीट, फॉल्स, ठीक है। स्टोलन मतलब क्या होता है, चुराया हुआ, ठीक है। स्प्लेंडिड भी मैं आपको करवा रखा हूं, स्प्लेंडिड मतलब क्या होता है, शानदार, ठीक है। आप इसको बोलते हो एक्सेलेंट, सुपर्ब, स्टनिंग, ये मैं प्रीवियस क्लास में भी करवा हूं, उससे पहले भी बहुत बार करवा रखा हूँ। स्प्लेंडिड मतलब शानदार होता है, उसको आप बोलते हैं एक्सेलेंट, सुपर्ब, ठीक है, स्प्लेंडिड। ऑथेंटिक मतलब क्या होता है, जो चीज सच्चा हो, जो चीज लीगल हो, ठीक है, जो चीज लीगल हो, ठीक है। आप इसको लीगल भी बोल सकते हो। ऑथेंटिक है तो क्या है, लीगल है, और लीगल है तो क्या है, चीज रियल है, ठीक है, जेन्यून है, रियल है, ठीक है। आप बोल सकते हो रियल है, जेन्यून है और रिलायबल है, ठीक है, जिस पे आप भरोसा कर सकते हो, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई है। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए क्या है, a place where coins, medals और टोकन्स आर मेड। बहुत ईजी है और बहुत बार पूछा जा चुका है। हच, हैंगर, मिंट, मोनेस्ट्री, ठीक है। मैं आपको प्रीवियस क्वेश्चन, प्रीवियस क्वेश्चन भी करवा रखा हूँ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में, ठीक है, लास्ट क्लास में। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, आपने आंसर सही सही कर दिया होगा। तो कौन सा प्लेस होता है उसको क्या बोलते हैं, मिंट। मिंट ही ऐसा प्लेस होता है जहाँ पे क्वाइन, मेडल और टोकन बनाए जाते हैं, ठीक है। ये मैं आपको प्रीवियस क्लास में भी करवा रखा हूँ। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, टू वेल द कैट, ठीक है, to feed pets, to play with kids, to love cat, to face risk. बहुत ही इजी है, बहुत बार पूछा जा चुका है ssc में। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। टू बेल द कैट, ठीक है, अगर आपको कैट को घंटी बांधना हो, ठीक है, बेल बांधना हो, घंटी बांधना हो, तो क्या होगा, वो रिस्की काम होगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा टू फेस रिस्क, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है किसका, कर्टेल का, ठीक है। चार ऑप्शन है, इंडेंट, इनेट, इंक्रीज, इंसिन्यूएट, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे, ठीक है। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है, ठीक है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो कर्टेल मतलब क्या होता है, घटाना या कम करना, ठीक है। कोई भी चीज को आप कम कर दे रहे हो तो इसका एंटोनिम्स क्या होगा, इंक्रीज, ठीक है, बढ़ाना, ठीक है। कर्टेल मतलब क्या होता है, कम करना। तो कम कैसे करते हो, डिमिनिश कर देते हो, सब्ट्रैक्ट कर देते हो, डिडक्ट कर देते हो, ठीक है, डिडक्ट बोल सकते हो, ठीक है। ये इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे। बात कर ले इंडेंट का। इंडेंट मतलब होता है मांग करना, ठीक है। किसी भी चीज की आप मांग करते हो तो क्या करते हो, चीजों को क्लेम करते हो, ठीक है। जब आप किसी चीज को क्लेम करते हो मतलब क्या, मांग करते हो, ठीक है। और मांगते हो तो क्या करते हो, इनवाइट करते हो कोई भी चीज को, ठीक है। तो इनवाइट भी इसके क्या होंगे, सिनोनिम्स ही होंगे, ठीक है। इनेट की बात कर ले, इनेट की, तो इनेट मतलब क्या होता है, आपको मैं बना-, बता चुका हूँ क्या होता है, जन्मजात। प्रीवियस क्लास में ही करवाया है, आपको याद होगा। इनेट का मैंने क्या होता है, जन्मजात, इनबॉर्न, इनब्रेड, ठीक है, इनहेरेंट। इनहेरेंट में करवाया था, कल क्वेश्चन आया था इनहेरेंट, वहीं पे बताया था इनेट, इनबॉर्न, इनब्रेड, ठीक है। इंक्रीज मतलब बढ़ाना होता है, ठीक है, राइज, ग्रोथ, ठीक है, एक्सपेंड। इंसिनुएट मतलब क्या होता है, इंसिनुएट मतलब क्या होता है, इशारा करना, ठीक है। किसी को आप इशारा करके बुलाते हो उसी को बोलते हो इंसिनुएट। तो आप क्या करते हो, उसको क्या देते हो, सिग्नल देते हो, ठीक है। इशारा कैसे करते हो, सिग्नल देके। और क्या करते हो, हिंट देते हो उसको, ठीक है। हिंट देना मतलब भी क्या होता है, इशारा देना, ठीक है। या फिर क्या करते हो, इंडिकेट करते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है इंसीडियस का, ठीक है। चार ऑप्शन है, प्रोटेक्टेड, सिक्योर, सेफ, हार्मफुल। बहुत ही आसानी से आप इसको एलिमिनेट करके कर पा रहे होंगे आंसर, ठीक है।
तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इंसीडियस मतलब क्या होता है? हार्मफुल, ठीक है। आपने मूवी भी देखी होगी इंसीडियस, भूत वाली है, बहुत ही हार्मफुल होती है, ठीक है। तो इंसीडियस मतलब होता है हार्मफुल, ठीक है। आप इसको क्या बोल सकते हो? कपटी बोल सकते हो, या फिर क्या बोल सकते हो, खतरनाक बोल सकते हो, धोखेबाज बोल सकते हो, ठीक है। जो धोखेबाज लोग होते हैं वो क्या होते हैं? हार्मफुल होते हैं, खतरनाक होते हैं, ठीक है। बैड बोल सकते हो, हार्मफुल है तो क्या है? बैड है चीजें, ठीक है। और प्रोटेक्टेड, सिक्योर, सेफ मतलब क्या होता है? सुरक्षित, ठीक है। ये सब क्या है? एक दूसरे के सिनोनिम्स। चलिए नेक्स्ट बात कर रहे थे। नेक्स्ट आपको इडियम फिल करना है इस सेंटेंस में, ठीक है, कि कौन सा इडियम यहाँ पे फिट बैठ रहा है। सेंटेंस क्या है? The police have not yet been able to solve the case, it seems to be a, ठीक है, in a nutshell, turning over a new leaf, a hard nut to crack, in a pinch, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे। इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से इडियम भर दिया होगा। तो क्या होगा इसका सही idiom? A hard nut to crack, मतलब क्या है? सॉल्व करना बहुत ही मुश्किल होता जा रहा है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, आपको एंटोनिम्स बताना है किसका? स्टॉन्च का, ठीक है। चार ऑप्शन है, रिजोल्यूट, केयरलेस, कंफ्यूज, अनस्टीडी, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे, ठीक है। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? अनस्टीडी, ठीक है। स्टॉन्च मतलब होता है कट्टर, जो चीज कट्टर होगा तो क्या होगा? फर्म होगा, ठीक है। और कोई भी चीज फर्म होगा तो क्या होगा? ऑर्थोडॉक्स होगा, ऑर्थोडॉक्स, ठीक है। और क्या बोल सकते हो? ऑस्टेरी, ठीक है। ये सब मैं आपको करवा रखा हूँ प्रीवियस क्लास में। रिजोल्यूट कौन होता है? ठीक है, रिजोल्यूट कौन होता है? जो स्टॉन्च होता है। रिजोल्यूट इसका ही क्या है? सिनोनिम्स है, ठीक है। जो हट्टी होता है, कट्टर होता है, फर्म होता है, ठीक है। केयरलेस मैं आपको करवा चुका हूँ। केयरलेस कौन होता है? लापरवाह, ठीक है। आपको बता रखा सुपाइन, केयर फ्री, ठीक है, रेकलेस, ठीक है, सुपाइन, रेमिस, ये सब मैं आपको बता रखा हूँ, ठीक है। कंफ्यूज मतलब क्या होता है? परेशान होना, ठीक है। जब कंफ्यूज होते हो तो क्या हो जाते हो? परप्लेक्स हो जाते हो, नर्वस हो जाते हो, डिस्टर्ब हो जाते हो। ये मैं आपको करवा रखा हूँ। कंफ्यूज मैंने आपको एंटोसिनो में करवा रखा, परप्लेक्स, ठीक है, डिस्टर्ब, ये सब मैंने आपको करवा रखा। अनस्टीडी क्या होता है? अनस्टीडी मतलब होता है अस्थिर, ठीक है। जो कट्टर है, जो फिल्म है, वो क्या है? अस्थिर है। अनस्टीडी कौन से होते हैं? जो अस्थिर हो, ठीक है। तो क्या हो? सेकी हो, ठीक है। जो सेक कर रहा हो तो वो स्थिर नहीं होता है, ठीक है।
जो चीज शेक कर रहा होगा तो वो क्या होगा, अस्थिर होगा, ठीक है, वो स्थिर नहीं होगा, एक जगह पे नहीं स्थिर होगा, शेक कर रहा होगा, हिल डुल रहा होगा, ठीक है, तो शेकी हो जाएगा, आप इसको बोल सकते हो अनस्टेबल हो जाएगा, ठीक है, जो चीज अनस्टेबल हो, अनसर्टेन हो, ये सब इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है, ठीक है, a person who hates and avoid other people, ठीक है, चार ऑप्शन है, मैसोचिस्ट, परवर्ट, हर्मिट, मिसएंथ्रोप, ठीक है, फटाफट आंसर करेंगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया। इसका जो करेक्ट आंसर होगा, a person who hates and avoids other people, तो क्या हो जाएगा, मिसएंथ्रोप, ठीक है। ये सब मैसोचिस्ट, परवर्ट, हर्मिट, ये सब क्या होता है मैं आपको आगे की क्लास में बताऊंगा, जब मैं वन वर्ड में करवाऊंगा, तो आप चिंतित मत होना कि मैंने इसको छोड़ दिया अभी, ठीक है। तो मैं कोई भी चीज छोड़ूंगा नहीं, आगे आपको सारी चीजें बड़ी ही ईजी वे में आपको समझाऊंगा जरूर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है अबाउंड का, ठीक है, बहुत ही इजी वर्ड है, इंक्रीज, फ्लोरिश, सक्सीड, एडवोकेट, ठीक है, फटाफट आंसर करेंगे आप सभी लोग। तो इसी साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया हो। तो अबाउंड का जो सही सिनोनिम्स होगा वो क्या होगा, फ्लोरिश, ठीक है। मतलब क्या होता है अबाउंड, मतलब होता है प्रचुर मात्रा में, ठीक है, जो चीज फ्लोरिश हो, बहुत ज्यादा हो, प्रचुर मात्रा में हो, ठीक है, प्लेंटी हो, ठीक है, तो ये हो जाएंगे इसके सही क्या सिनोनिम्स। इंक्रीज मतलब क्या होता है, बढ़ाना, ठीक है। सक्सीड मतलब आपको पता है सफल होना, ठीक है। एडुकेट भी इसके सिनोनिम्स हो चुक हो सकते हैं, ठीक है, एडुकेट जो है इसके सिनोनिम्स हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो एकदम रिलेटिव सिनोनिम्स है, जो सबसे फिट बैठ रहा है वो क्या होगा, फ्लोरिश होगा, ठीक है। एडुकेट मतलब ये क्या होता है, प्रचुर मात्रा में, एम्पल, ठीक है, इनफ बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है, a person who abandons religion, ठीक है। चार ऑप्शन है, इगोटिस्ट, प्रीस्ट, एपोस्टेट, एथिस्ट, ठीक है, फटाफट आंसर करेंगे। तो इसी साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया हो। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा एपोस्टेट, ठीक है। A person who abandons religion उसको क्या बोलते हैं, एपोस्टेट, ठीक है। इगोटिस्ट, प्रीस्ट, एथिस्ट, ये सब मैं आपको बता रखा हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट आपको इसके लिए ओवर ओ डब्ल्यू एस बताने इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, a child who is believed to have been secretly left in exchange for another, ठीक। तो आपको कब से कब तक बताना है, 5:30 से लेके ten P M same day, ठीक है, ताकि मैं आपके कमेंट इंक्लूड कर पाऊँ अगले क्लास में, ठीक है।
तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें vocab पढ़नी है एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है, कम समय में सारी चीजें करनी है, उन्हें आप जरूर से जरूर शेयर करें। और कमेंट में, अ, होमवर्क का आंसर जरूर करना, और आपको 10 में से कितने मार्क्स आए हैं आप ये भी जरूर से जरूर कमेंट करें, कमेंट करना ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले क्लास में कुछ नए टॉपिक के साथ, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।